Nagpur नगर निगम ने आकांक्षा फाउंडेशन के सहयोग से शहर के छह विधानसभा क्षेत्रों में छह अंग्रेजी माध्यम के स्कूल शुरू किए हैं। इन स्कूलों में छात्रों का दाखिला हो गया है और पढ़ाई भी शुरू हो गई है। आकांक्षा फाउंडेशन यह सुनिश्चित करने के लिए प्रतिबद्ध है कि छात्रों को अंग्रेजी स्कूलों के माध्यम से गुणवत्तापूर्ण शिक्षा मिले। इसके अलावा शिक्षा समिति के छह सदस्यों को निगम के स्कूलों में छात्रों के लिए आवश्यक भौतिक सुविधाओं, खिलौना आदि की व्यवस्था और रखरखाव के लिए एक एक स्कूल की संरक्षता दी जाएगी। गुरुवार को शिक्षा समिति की बैठक में इस संबंध में निर्णय लिया गया। मनपा मुख्यालय में गुरुवार को डॉक्टर पंजाबराव देशमुख स्मृति स्थायी समिति हॉल में हुई बैठक में शिक्षा समिति के अध्यक्ष दिलीप दिवे, उपाध्यक्ष सुमेधा देशपांडे, सदस्य संगीता किहे, डॉक्टर परिणीता फूके, सदस्य नागेश सहरे, मोहम्मद इब्राहिम तौफिक अहमद, शिक्षा अधिकारी प्रीति मिश्रा कोटकर, सहायक शिक्षा अधिकारी राजेंद्र सुके, सुरेश उपासे, संजय दिघोरी, आकांक्षा फाउंडेशन के सोम सुरवा चैटर्जी आदि उपस्थित थे। समिति की सदस्य यशस्वी नंदनवार ने ऑनलाइन बैठक में भाग लिया। छह विधानसभा क्षेत्रों में से प्रत्येक में छह अंग्रेजी माध्यम स्कूलों में प्रवेश चल रहे हैं। इनमें से अधिकांश स्कूलों में प्रवेश प्रक्रिया पूरी हो चुकी है। मध्य nagpur में स्वर्गीय गोपाल राव जी मोटघरे में के जी वन के लिए बत्तीस और नगर प्राथमिक विद्यालय में के जी टू के लिए बीस, पूर्वी nagpur में बाबुल नगर प्राथमिक विद्यालय में के जी वन के लिए इकतालीस और दक्षिण पश्चिम nagpur के लिए के जी टू के लिए छत्तीस है। Baburao Bobde municipal primary school में के जी वन के लिए चौदह और के जी टू के लिए बारह, उत्तरी nagpur में रानी दुर्गावती म्युनिसिपल प्राइमरी स्कूल में के जी वन के लिए इकतीस और के जी टू के लिए तेईस, पश्चिम nagpur के रामनगर म्युनिसिपल प्राइमरी स्कूल में के जी वन के लिए तेईस और के जी टू के लिए तेईस, दक्षिण nagpur में रामभाऊ मालगे नगर म्युनिसिपल प्राइमरी स्कूल में के जी वन के लिए तिरसठ और के जी टू के लिए इकतालीस छात्र है। शिक्षा अधिकारी प्रीति मुश्किल कोटकर ने बताया कि यहाँ भर्ती छात्रों की पढ़ाई भी शुरू हो गई है। समिति के सदस्य नागेश सहारे ने सुझाव दिया कि विद्यालय में विद्यार्थियों के लिए खिलौना एवं विभिन्न सामग्री होनी चाहिए तथा परिसर आकर्षक होना चाहिए, जिससे विद्यार्थियों की विद्यालय में अध्यापन में रुचि हो तथा विद्यालय का वातावरण सुगंधित हो। समिति के सदस्यों को अंग्रेजी स्कूलों की संरक्षता देने का निर्णय समिति के अध्यक्ष ने लिया। शिक्षा समिति के अध्यक्षों ने निगम के स्कूलों में दी जा रही ऑनलाइन शिक्षा की जोनल समीक्षा की। सभी दस अंचलों के स्कूल निरीक्षकों द्वारा विस्तृत जानकारी प्रस्तुत की गई। ऑनलाइन और ऑफलाइन शिक्षा की योजना बनाते समय कोई भी छात्र शिक्षा से वंचित नहीं रहेगा। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ दिशा हटवार, BCN news nagpur।